C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तु थे भारत की नदियां श्रिंखला के अंतरगत कारिक्रम पेरियार नदी केरल प्रदेश में थेकड़ी नामक स्थान अपने प्राकृतिक वैभव के लिए खास तौर से जाना जाता है चारों ओर हर्याली ही हर्याली भाती भाती के पेड़ पौधों की सुगंद से भरा पूरा वातावरन पर्वतों की दर्शनिये कतारे और इस जादूई मंजर को और भी अधिक लुभावना बनाती है पाहाडों के बीचों बीच बनी पेरियार जीद चारों ओर का इलाका पेरियार टाइगर रिजर्व के नाम से जाना जाता है पेरियार यू तो टाइगर रिजर्व है यहां बागों को सनरक्षित किया गया है मगर ये अपने हाथियों और तरहे तरहे के दूसरे पशुपक्षियों के लिए भी जाना जाता है जिन्हें देखने के लिए यहां सैलानियों की आवाजा ही बनी रहती है इन्ही सैलानियों में दिल्ली की रहने वाली सुनीता भी है जो अपनी केरल की सहेली लक्षमी के साथ यहां घूमने आई है आईए चलते हैं उनके साथ पेरियार की यात्रा पर लक्षमी लक्षमी वो देखो हाथी लगता है अपने परिवार के साथ जील में नहाने आया है और देखो उसका वो छोटा सा बच्चा कितना प्यारा लग रहा है चलो चलो पास चल कर देखते हैं हाँ हाँ सुनीता मगर मगर ज़रा संभाल कर चोट मत खा जाना हाँ अच्छा सुनो ज़रा मुझे अपना कैमरा देना देखो जील के बीच ओ बीच सूखे पेड़ों पर बैठी ये चिडियां कितने सुन्दर लग रहे हैं मैं ज़रा इनकी फोटो लेती हूँ हाँ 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 सुनीता ये लो ये पकड़ो पकड़ो लक्षमी इस पेरियार लेके अंदर से ये सूखे पेड़ कैसे निकल रहे हैं देखो सुनीता सन 1895 के आसपास यहां बहने वाली पेरियार नदी और उससे मिलने वाली एक छोटी नदी मूलायार पर बांध बनाया गया जिसे मूला पेरियार बांध कहते हैं और उसी की वज़ा से यहां पहाडों के बीच का जंगल पानी में डूब गया और उसने एक जील का रूप ले लिया ओ तो ये पेड़ वो ही पेड़ है जो एक समय जील में डूब गये फिर धीरे धीरे सूख गये हां और अब जब इनमें तरहां तरहां के पक्षी जुंड बना कर बैठते हैं तो नजारा बहुत ही लुभावना हो उटता है हां ये तो दिखी रहा है वैसे ये बताओ लक्षमी इसे टाइगर रिजर्व कब बनाया गया इस बारे में तो मुझे कुछ खास आइडिया नहीं है अच्छा चलो हम उन से पूछते हैं वह यहीं के कर्मचारी लगते हैं अहां चलो चलो इसक्यूज मी जी हां कहिए जी मैं लक्षमी हूं और ये मेरी दोस्त सुनीता नमस्ते नमस्ते हम लोग यहां घूमने आए हैं आप हमें यहां के बारे में कुछ बताएंगे हां जी हां जी हां क्यों नहीं आपके सवालों के जवाब देने की मैं पूरी कोशिश करूंगा वैसे मैं अपना परिशे दे दूँ, मेरा नाम कमल कुमार है और मैं एक forest officer हूँ बहुत खुशी हुई आपसे मिलकर, कमल जी हम ये जानना चाहते हैं कि ये जगा Tiger Reserve कब बनी देखे, 1933 में इस जगा को पेरियार Wild Life Sanctuary के तौर पर स्थाफित किया गया था और 1978 में इसे केरल का एक मात्र Tiger Reserve घोशत किया गया था कमल जी, क्या इस Tiger Reserve को पेरियार नाम पेरियार नदी की वज़ा से ही दिया गया है असल में सुनिता जी, इस जगा के खुपसूर्ती, यहां का वन्य जिवन, ये सब पेरियार नदी की बदौलत ही है ये जगे ओशन कटि बंधिये, याने ट्रोफिकल जलवाईयू के ख्षेत्र में आती है यहां खुब बारिश होती है और इसी लिए यहां के जंगल हरे भरे रहते है यही कारण है कि यहां प्राणियों और बनस्पतियों की एक हजार से ज्यादा प्रजादियां है कमल जी वैसे पेरियार नदी तमिल नाडू से निकलती है न? हाँ सुलिता यह निकलती तो तमिल नाडू से ही है मगर इसका कोई 60 किलो मीटर का हिस्सा ही तमिल नाडू में पढ़ता है बाकी करीब 240 किलो मीटर की यात्रा यह केरल के अपने घुमावदार रास्तों पर ही करती है यह केरल की सबसे लंबी नदी है और मध्य केरल की लाइफ लाइन के तौर पर जानी जाती है क्योंकि इससे पेरियार टाइगर रिजर्व को ही नहीं बलकी केरल के एक बहुत बड़े हिस्से को मदद मिलती है सहारा मिलता है अच्छा तो तमिल लाडू में यह निकलती कहां से है लक्षमी भै वो जगा तो मैंने देखी नहीं मैंने देखी है काफी पहले वाह क्या सुन्दर दिरिश्चता हो जगा का वैसे तमिल तो मुझे आती नहीं मगर कहते हैं तमिल में पेरियार का मतलब होता है बड़ी नदी और ये बड़ी नदी यानि पेरियार तमिल नाडू की शिवगिरी पहाडियों से समुदर तल से को 2800 मीटर की उंचाई से नीचे आती है अक्सर जब उन बहाड़ीयों को चूते हुए बादल गुजरते हैं तो उनके बीच से निकलती हुई पेरियार नदी को देखना एक नाया मनजर होता है कमल जी आपने तो मुझे पेरियार के बारे में बता कर मेरी उत्सुकता को बहुत बढ़ा दिया है अब तो मैं इस नदी के बारे में और भी बहुत कुछ जानना चाहूंगी अच्छा बिल्कुल बिल्कुल भाई मगर अब तो शाम हो चली है अच्छा वैसे आप लोग ठेरे काहा है यहीं रेस्ट हाउस में रेस्ट हाउस में जी तो ठीक है कल सुबह में ठीक आठ बजे आपके पास पहुंचूंगा यह ठीक रहेगा तो चलिए कल मिलते हैं ओकी ब सुनीता आठ तो बजने वाले हैं कमल जी आते ही होंगे अरे लगता है कमल जी आ गए सबसे पहरे तो मैं यह जानना चाहूंगी कि पेरियार की केरल के लिए क्या एहमियत है ठीक है लेकिन मैं चाहूंगा कि इसका जवाब आपकी दोस्त लक्षमी जी दें क्योंकि यह केरल के रहने वाली है क्यों ने कमल जी बचपन तो मेरा केरल में बीता था मगर बाद में मैं दिल्ली चली आई मगर अक्सर केरल आना होता रहा लेकिन हां जैसा कि पिता जी कहते हैं उसके अनुसार तो एक समय पेरियार की जो अदभुत खुबसूरती हुआ करती थी ना वो अब लुट चुकी है मतलब ये कि इस नदी में इस कदर प्रदूशन बढ़ चुका है कि इसके अस्तित्व के लिए भी खत्रा पैदा हो गया है बिल्कुल सही कह रही है आप अच्छा अब ये बताईए हम इस समय ठेकडी में है अब यहां से आगे ये नदी किन-किन खास स्थानों से होकर जाती है देखिए आगे जाकर घुमावदार रास्तों से गुजरते हुई ये नदी वांडी पेरियार की गहरी घाटी में पहुंचती है वांडी पेरियार? हाँ, ये केरल का एक जाना माना व्यापार केंदर है जो चाए, कॉफी और काली मिर्च की खेती के लिए जाना जाता है और यहां कई किस्म के फूलों के खुबसूरत बागीचे भी देखे जा सकते हैं अच्छा, वैसे मैंने सुना है, यहां इलाइची की खेती भी खूब होती है हाँ, बिल्कुल ठीक सुना है आपने ठेकड़ी से कोई 30 किलोमीटर की दूरी पर वांडन मेडू नाम की जगा है जो दुनिया का सबसे मशूर इलाइची का व्यापार केंदर है यहां इलाइची के बागों को देखने का अपना एक अलग मज़ा है यह केरल भी क्या जगा है? चाए, कौफी, काली मिर्च, इलाइची इस सब की खेती होती है यहाँ पर है न यही नहीं, पेरियार नदी के आसपास केला, नारियल, धान और रबर भी खुब उगाए जाते हैं हाँ, ठीक कहा अपने लक्षमी जी वांडी पेरियार के बाद अपने घुमावदार रास्ते में पेरु मुथुराई और कटपना नदियों से मिलते हुए यह इडुकी पहुँचती है और इडुकी के बाद इसमें नीरिया मंगलम के पास इडा मलियार नामक ट्रिव्यूट्री यानि सहायक नदी मिलती है जैसे मनन मल्यालम, उरली, मुथवन, कादर वगेरा और इन सबका पालन पोशन भी आज तक पेरियार नहीं किया है हाँ और अब ये आदिवासी मुनार, कटाबाना, इले पारा और वाडी पेरियार की चाए, कॉफी, रबर रीक और इलाइची वगेरा से लदी पहाड़ियों पर खेती का काम करते है मानने ता ये भी है कि पेरियार नदी में ही भगवान शेराम ने गिधराज जटाईयों का अंतिम संसकार किया था इसी लिए ये परंपरा चली आ रही है कि हिंदू इस नदी के जल में अपने पुर्खों को श्रधांजली देने आते हैं और इस कार्रे के लिए पेरियार के तट पर बना चिलामत्तम का मंदिर बहुत प्रसिद्ध है जिसमें अपने प्रिये जनों के अंतिम संसकार या अस्थी विसर्जन के लिए लोग बड़ी तादाद में आते हैं पेरियार के तट पर बसा मले तूर इसायू का बहुत मशूर तीर थै कहा जाता है कि इसा मसीही के शिष्षे संथ थौमस यहां आये थे और इस जगे को पवित्र किया था लेकिन यहां सभी धर्मों के लोग आते हैं और मलयतूर की पहाड़ियों की कठें चढ़ाई करते हैं मलयत्तर और कलड़ी से होकर अलवाई पहुशने के बाद पेरियार दो भागों में बढ़ जाती है पहली मंगल पुझा शाखा महला चलागोडी नदी से मिलकर लक्षदीप सागर में चली जाती है और दूसरी इलूर की और द्योगिक पट्टी से होती हुई अरब सागर में समा जाती है क्यों ठीका ना मैंने कमल जी जी हां बिलकुल सही कहा अपने लक्षमी जी हारी प्रदूशन की वज़े से पेरियार की मचलियों की कुछ एहम प्रजातियां तो बिलकुल गाय भी हो चुकी है तो इसका मतलब पेरियार के साथ भी बिल्कुल वही हो रहा है, जो देश की दूसरी नदियों के साथ हो रहा है? जी हाँ, मगर दुनिया में बरबात करने वाले हैं तो बनाने वाले भी हैं इसलिए बहुत से ऐसे लोग सामने आये हैं जो पेरियार को उसकी पुरानी खुबसूर्ती, निर्मलता और खुशाली वापस दिलाने के मोहिम में लगे हुए वैसे सच कहें तो ये सब सुनकर मेरी भी इच्छा हो रही है कि परियावरण के लिए कुछ करूँ तो करो ना सुनीता, तो चलिए शुरुवात यहीं से करते हैं पेरियार से बिल्कुँ नेक काम में भला देरी किस बात की और फिर अगर वो काम परियावरण की बेहतरी से जुड़ा हो तब तो उसे आज और अभी से ही शुरू कर देना चाहिए सुनीता, लक्ष्मी और कमल ने भी ऐसा ही किया है और अब बारी आपकी और हमारी है चलिए, हम भी परियावरण को बेहतर बनाने की कोशिश में जुटें आज से और अभी से हम तो तयार हैं, आप भी तयार हैं ना पेरियार नदी अभी आप सुन रहे थे ये कारिग्रम विशे समन्वे, शोध एवं आलेक, अक्तर हुसेन कलाकार, राजेश आहुजा, हर्षबाला, गीता वर्मा और प्रवीन शर्मा भन्यंकन, अमिता भट्टी, निर्मान सहयोग, दाव दयाल चतुर्वेदी तथा निर्मान एवं प्रस्तुती अजीत होरू विशे समन्वेदी विशे समन्वेदी विशे समन्वेदी यिशे समन्वेदी